दोस्तों स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day. और आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, जिससे आपको PDF मिल सके और लिंक मिल सके। जैसे कि आज मैं आपको सेवन ए एम पर पूरा करंट अफेयर रिवाइज कराने वाला हूं Unacademy पर। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा करंट अफेयर मैराथन के नाम से। उसमें आप refer code live Aman use करके सेवन ए एम से टेन ए एम के बीच में पूरा मैराथन पढ़ सकते हो और रिवाइज कर सकते हो करंट अफेयर। चलिए तो आज के दिन की शुरुआत करते हैं। 13 नवंबर वर्ल्ड काइंडनेस डे ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए हम सभी जानते हैं जो काइंडनेस एक्ट होते हैं वो सोसाइटी को टुगेदर लाने में, एक साथ लाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं और इस पे इसलिए इसे 13 नवंबर को ऑब्जर्व भी किया जाता है वर्ल्ड काइंडनेस डे के रूप में। इसके ऊपर मैं एक पर्टिकुलर क्वेश्चन भी कराने वाला हूँ। चलिए आज के दिन के क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। 12 नवंबर को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? तो नेशनल बर्ड डे ऑब्जर्व किया जाता है। अब नेशनल बर्ड डे किन के नाम पर ऑब्जर्व किया जाता है? ध्यान रखिएगा, सलीम अली जो कि बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहे जाते हैं, उनके बर्थ एनिवर्सरी पर जो है नेशनल बर्ड डे इंडिया में सेलिब्रेट किया जाता है और इस बार वन ट्वेंटी फोर्थ बर्थ एनिवर्सरी है इनकी। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। इनका जन्म जो 12 नवंबर 1896 में हुआ था। ये एक ऑर्निथोलॉजिस्ट और नेचुरलिस्ट हैं हमारे भारत के और यही पहले व्यक्ति हैं भारत में जिन्होंने एक सिस्टमेटिक बर्ड सर्वे किया और बर्ड के ऊपर बहुत सारी किताबें लिखी हैं जो पॉपुलर हैं इस समय। ठीक है, और क्वेश्चन आ सकता है। और इवन सलीम अली जो हैं इन्होंने सीरियस स्टडी तब स्टार्ट करी जो कि जब ये इंस्पायर हुए थे डब्ल्यू एस मिलार्ड से, जो कि बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी है उसके सेक्रेटरी थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, पूछा जा सकता है। चलिए देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने। हाल फिलहाल में ग्लोबल ड्रग्स पॉलिसी इंडेक्स बी सिक्स आया, इसमें इंडिया का रैंक क्या रहा? इंडिया का रैंक एटीन रहा। पहले जान लेते हैं कि जो ग्लोबल ड्रग्स पॉलिसी इंडेक्स है ये कौन रिलीज करता है, तो रिलीज किया जाता है हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जो हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम है एक ग्लोबल कंसोर्टियम है जो कि ड्रग से संबंधित जितनी भी वॉर हो रही, जितने भी चैलेंजेस हैं उनको रिगार्ड में रखते हुए इंडेक्स बनाता है। जैसे कि अभी इनका जो डाटा ड्रिवन है वो ग्लोबल एनालिसिस करते हैं, ड्रग पॉलिसीज कैसी चल रही है ऑल ओवर द कंट्रीज जितनी भी हैं और उन पॉलिसीज़ को कैसे, ठीक है, इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। हाल फिलहाल में जैसे इंडिया गवर्नमेंट जो है रिव्यू कर रही है नारकोटिक ड्रग एंड, ठीक है, इस एक्ट को रिव्यू करी तो उस समय जो इंडिया की रैंक आई है उससे बहुत सारी चीज़ें चेंज होंगी। देखिए इंडिया की रैंक पूछी जाए तो एटीन्थ रैंक है आउट ऑफ थर्टी कंट्रीज, तो इन टोटल थर्टी कंट्रीज का रिव्यू देखा गया, इसमें इवेल्युएट किया गया। इसमें इंडिया का स्कोर forty six out of hundred है और इवन टॉप पे जो कंट्री है उसका पूछा जा सकता है तो नॉर्वे टॉप पे रहा है, तो इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है। देखिए तीसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, हाल फिलहाल में कौन सी मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया global hackathon name Harbinger 2021 innovation for transformation? तो ये ग्लोबल हैकथॉन जो है किसने ऑर्गेनाइज किया? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया आरबीआई के द्वारा। देखिए अब आरबीआई ने इसे क्यों ऑर्गेनाइज किया है जान लेते हैं, पहले इसका थीम जानते हैं। ठीक है, ये फर्स्ट ग्लोबल हैकथॉन है जिसका नाम अभी आपने पढ़ भी लिया क्वेश्चन में, आरबीआई के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया।
थीम क्या रखा गया है हार्बिंगर बीस इक्कीस का? स्मार्टर डिजिटल पेमेंट। अब ये है क्या ग्लोबल हैकथॉन? देखिए ये एक तरीके से इनवाइट कर रहा है आरबीआई हर एक पार्टिसिपेंट को, चाहे वो इंडिविजुअल हो, कोई टीम हो, ठीक है, जो मतलब एलिजिबल हैं, जिनके अंदर एक, जिनके माइंड में एक आइडिया है, इनोवेटिव आइडिया है, जिससे वो क्या अचीव कर सके कि स्मार्टर डिजिटल पेमेंट कैसे की जा सकती है। तो इस बार पार्टिसिपेंट जो होंगे उनको ये टारगेट दिया जाएगा कि वो एक पोटेंशियल आइडिया बताएं जिससे डिजिटल पेमेंट असेसेबल हो किसको, अंडर सर्व लोग जितने भी जिनको अभी तक सर्व नहीं हुआ digital payment, ease of payment serve नहीं हुई है। तो इसमें अगर कोई जो विनर होंगे उनको, जो फर्स्ट रैंक पे होंगे उनको रुपीज़ फोर्टी लाख का प्राइस मिलेगा और रनर अप को ट्वेंटी लाख का प्राइस भी मिलने वाला। ये सर सॉल्यूशन, कंपटीशन के सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। चलिए देखिए एक और question, USA space agency NASA ने हाल फिलहाल में एक्सटेंड किया अपने मिशन को, जिसमें वो मून पर एस्ट्रोनॉट्स को भेजने वाले थे। कहाँ कब तक एक्सटेंड किया है? तो ये बीस पच्चीस तक एक्सटेंड किया है। मिशन का नाम है आर्टेमिस मून मिशन, फेमस है, लेकिन नासा ने इसे अभी पोस्ट किया है कि बीस पच्चीस तक ये होगा एट द अर्लीस्ट. और ये अनाउंसमेंट किसके द्वारा? नासा एडमिनिस्ट्रेटर बिल नेल्सन के द्वारा की गया। और उनके द्वारा जो रिपोर्ट आई है उसमें उन्होंने सिंपल सा कहा है कि कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से डिले हुआ है, दूसरा बजटिंग सिस्टम की वजह से जो है ये डिले हुआ है। ठीक है, अगर मैं आर्टेमिस प्रोग्राम की बात करूँ तो ये नासा का first women to send on the moon जो है और even thirteen man to be send on the lunar surface है, ये होने वाला है। ठीक है, नासा जो है इसमें S L S rocket use करने वाला है फॉर द फर्स्ट टाइम. उसके अलावा नासा ने जो ओरियन स्पेसक्राफ्ट प्रोग्राम था उसको भी थोड़ा सा और आगे सक्सेसफुल सक्सेस के ओर बढ़ाया है। एक और क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा सकता। देखिए कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने हाल फिलहाल में लॉन्च किया है anti open burning campaign to prevent the incident of open burning and air pollution. देखिए मैंने अभी आपको कल का भी अपडेट पढ़ाया था कि दिल्ली गवर्नमेंट जो है, दिल्ली गवर्नमेंट ये सब इनिशिएटिव कर रही है। कारण क्या है, दिवाली के बाद से इंडिया इंडिया में जो दिल्ली है, दिल्ली का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो हैजार्डस कैटेगरी में है। तो इस वजह से अब ये कैंपेन स्टार्ट हो रहा है जिसमें दिल्ली सरकार जो है ग्यारह नवंबर से ग्यारह दिसंबर के बीच में इस कैंपेन को करेगी, एंटी ओपन बर्निंग कैंपेन, जिसके तहत एफर्ट ये रहेगा कि जो भी ओपन बर्निंग करते हैं उन सभी को रोका जाए, रिड्यूस किया जाए, सो डैट पॉल्यूशन जो है और ज़्यादा, ठीक है, एयर पोल्यूशन और ज़्यादा दिक्कत वाली बात ना हो। ठीक है, ये इतना टारगेट है। इसके तहत दिल्ली सरकार ने एक काम और किया था पहले, बानवे बिल्डिंग साइट जो है उसको, ठीक है, अभी फॉर शॉर्ट टाइम क्लोजर किया उसका। और इसमें पार्टिसिपेंट बहुत सारे हैं इस बार पूरी दिल्ली सरकार में जो भी है, D D A, D P C C, revenue department, cantonment board, development department, ये सभी जो हैं इस कैंपेन में पार्टिसिपेट करेंगे। इस इस कैंपेन में एक ऐप का भी यूज़ हो सकता है, दिल्ली ग्रीन ऐप। इस दिल्ली ग्रीन ऐप का यूज़ क्या होगा कि कहीं पे भी अगर ओपन बर्निंग हो रही है तो उसका क्विक एक्शन जो है उसका, ठीक है, उसके बारे में बताया जा सकता है इसी में। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट दूसरा जो ग्रैप है आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करने के लिए पॉपुलेशन सोर्स क्या है, ठीक है, और उसके तहत जो है उस पर एक्शन भी लिया जाएगा, ये सब चीज़ें उसमें होने वाली है। तो ग्रैप और ग्रीन दिल्ली ऐप जो है इन सब चीज़ों पे फोकस करना है, ठीक है। हाल फिलहाल में न्यू प्रेसिडेंट एफआईजी के कौन बनाए गए, तो आंसर है इस क्वेश्चन का मरनारी ये वटनाबे जो है इनको एफआईजी के न्यू प्रेसिडेंट बनाया गया, री इलेक्ट किया गया है एग्जैक्टली। तो <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। इंटरनेशनल जिम्नास्टिक फेडरेशन है, इसके ये प्रेसिडेंट री इलेक्ट किए गए तीन साल के लिए, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, इनके अगेंस्ट जो खड़े हुए थे, ठीक है, वियतनाम पे जो है ये जापान से है और इनके अगेंस्ट जो खड़े हुए थे फेरिड ग्योब अजरबैजान से, ये हारे हैं ऑब्वियसली, है ना। और वियतनाम में पहले ही जो है प्रेसिडेंट बन गए थे 2016 में और उसके बाद चार साल तक रहे थे क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से एक साल एक्सटेंड भी हो गया था। और अब जब इन्हें तीन साल के लिए अपॉइंट किया गया है तो अब डेफिनेटली जो नेक्स्ट इलेक्शन होंगे वो बीस चौबीस ओलंपिक पेरिस में वहाँ पे होने वाले हैं, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट अगर जो उनके अपोजिशन में खड़े हुए थे उनके बारे में पूछे तो, तो ये प्रेसिडेंट रह चुके जिम्नास्टिक यूरोपियन गवर्निंग बॉडी के, और दूसरा मिनिस्टर ऑफ यूथ भी हैं, ठीक है, अजरबैजान गवर्नमेंट में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल फिलहाल में कौन सा ऐसा कंट्री है जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस को जो है ज्वाइन कर रहा है, ठीक है, as a one not one member country, तो अमेरिका कर रहा है, ठीक है, अमेरिका इसे ज्वाइन कर रहा है। देखिए आप सभी जानते हैं अमेरिका क्या, जितने भी देश हैं सभी चाहते हैं कि ग्लोबली एडॉप्शन हो सोलर एनर्जी का, तो उसे एक्सेलरेट करने के लिए अमेरिका ने भी इनिशिएटिव लिया है। तो अमेरिका के John Kerry US special presidential envoy जो है उन्होंने अनाउंस किया, ठीक है, यूएनएफसीसी में कि अमेरिका भी ज्वाइन कर रहा है इंडियन इंटरनेशनल सोलर अलायंस को एज अ मेंबर कंट्री। तो अमेरिका 101 कंट्री होगा जो कि इस फ्रेमवर्क में आएगा, है ना। डेफिनेटली ये फ्रेमवर्क स्टार्ट किया गया था इंटरनेशनल सोलर अलायंस को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा और फ्रांस के जो फॉर्मर ऑनरेबल प्रेसिडेंट थे उनके द्वारा जो है फ्रांकोइस होलैंड के द्वारा जो है थर्टी नवंबर 2015 में इसे स्टार्ट किया गया था, अनाउंस किया गया था। ट्वेंटी फर्स्ट सेशन था उस समय यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस का जो कि सी ओ पी इक्कीस पेरिस में हुआ था, और उसके बाद उसको प्रमोट भी किया गया। अब जैसे अमेरिका भी ज्वाइन कर रहा है तो definitely it's a good achievement. चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, हाल फिलहाल में न्यू चीफ कौन बनाए एनडीआरएफ के, तो बहुत प्रसिद्ध, ठीक है, आईपीएस ऑफिसर अतुल करवाल। आप सभी जानते होंगे कि अतुल करवाल इस समय जो है डायरेक्टर हैं Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy Hyderabad के। तो अब इनको अपॉइंट किया गया डीजी रैंक पर और इन्हें डीजी बनाया गया नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्सेस का। तो अब ये डीजी रैंक पर हैं, दो साल के लिए अपॉइंट किए गए हैं। उसके अलावा जो शील वर्धना जी हैं उनको भी न्यू डायरेक्टर जनरल बनाया गया central industrial security force CISF का। ये मेजर अपॉइंटमेंट्स हैं। अतुल करवाल जो हैं ये 1988 के आईपीएस बैच ऑफिसर गुजरात कैडर के हैं, जो कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस रहे गुजरात के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में, इंपॉर्टेंट फेमस पर्सनैलिटी हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हाल फिलहाल में केंद्र सरकार ने अनाउंस किया है कि बिरसा मुंडा का जो बर्थ डे है 15 नवंबर को होता है, उस दिन को किस नाम से जाना जाएगा? तो उस दिन को जाना जाएगा ट्राइबल प्राइड डे के नाम से, ठीक है। तो यूनियन कैबिनेट ने इस चीज़ को अप्रूव किया है कि 15 नवंबर को ट्राइबल कैबिनेट जो ट्राइबल जो है प्राइड डे के नाम से और जनजातीय गौरव दिवस के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। ये अनाउंसमेंट यूनियन कैबिनेट जिसमें प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया था उसी में इसको अनाउंस किया गया था, तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी को इस नाम से जाना जाएगा, ठीक है। और इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब बिरसा मुंडा के बारे में पूछा जा सकता है कि इन्होंने ऐसा क्या किया था, तो डेफिनेटली इन्होंने जितने भी ब्रिटिश कॉलोनी सिस्टम था, जो जो भी एक्सप्लोइटेशन वो कर रहे थे उनके अगेंस्ट ये खड़े हुए थे एज अ ट्राइबल, ठीक है। रेवोल्यूशन का नाम जाना जाता है इनका उलगुलन के नाम से, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चन आ सकता है। और इसके तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सेलिब्रेट करने वाली है एक लॉन्ग वीक सेलिब्रेशन 15 नवंबर से लेकर 22 नवंबर के बीच में, ये जिसमें ट्राइबल पीपल को प्रमोट किया जाएगा, उनके कल्चर, उनके अचीवमेंट्स को प्रमोट किया जाएगा। देखिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में कौन से चीफ मिनिस्टर हैं, कौन सी स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने स्टार्ट किया है स्मार्ट हेल्थ कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन? तो ये उड़ीसा सरकार के द्वारा किया गया है। देखिए उड़ीसा सरकार में उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी, उनके द्वारा स्मार्ट हेल्थ कार्ड जो है डिस्ट्रीब्यूट किए गए। कहाँ पर? ठीक है, सांबलपुर डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, वहाँ पर। किसके तहत? बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना BSKY के तहत। और इसमें 7.73 लाख अराउंड पीपल हैं जिनको बेनिफिट होने वाला है स्मार्ट कार्ड हेल्थ का। इंपॉर्टेंट है, इसमें फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। 8 डिस्ट्रिक्ट में अभी तक स्टार्ट कर दिया गया है। इसके अलावा एडिशनली जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट लॉन्च करे हैं जिनका वर्थ वैल्यू देखा जाए तो 1550 करोड़ के आसपास है। और ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे इनिशिएटिव जो है उड़ीसा में स्टार्ट किए गए हैं। चलिए तो क्विक पॉइंट देखिए, हाल फिलहाल में ये कौन सा ऐसी जगह है जहाँ के टॉय ट्रेन लोगों को रजिस्टर किया है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑफ इंडिया के रूप में, तो दार्जिलिंग का ये। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंडिया ने कौन से देश के साथ कंडक्ट की गई 2 day joint exercise called desert warrior, तो इजिप्ट के साथ। तीसरा, फाल्गुनी नायर जो हैं इनको richest self made women billionaire घोषित किया गया है। ये सीईओ है किस कंपनी के, तो नायका। इंपॉर्टेंट नाम याद रख लीजिए, फाल्गुनी नायर, क्वेश्चन आ सकता है डायरेक्ट। चलिए, कल मैंने एक सवाल पूछा था कौन सा बैंक है जो कि इलेक्ट्रल बॉन्ड्स ऑथराइज कर सकता है, सभी का आंसर सही है, ठीक है। जामनी चौहान जी का आंसर भी सही, तो आंसर क्या है, एसबीआई डेफिनेटली, है ना। आज का क्वेश्चन देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, ये CHSL का सवाल है, साइंटिफिक नेम पूछा गया है ये किसका है, ठीक है। एक्नेक्स जुबातुस जो है ये किसका साइंटिफिक नेम है, तो इसके अलावा बाकी जितने भी एनिमल्स हैं उनके भी आप साइंटिफिक नेम कमेंट बॉक्स पे बता सकते हैं डिटेल फॉर्म में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आना चाहिए आपको। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और लाइव देखें। मेरा अभी 7 AM का करंट अफेयर मैराथन 7 बजे से लेकर 10 बजे तक हो रहा है।
ये आप इसे ज्वाइन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है सो डैट आप इजीली एक्सेस कर सकें और पूरा रिवीजन कर सकें। 400 के अराउंड करंट अफेयर यहाँ पे कवर होने वाले हैं। तो आप इसमें refer code live Aman use करके इस लिंक को ओपन करें, इसे एक्सेस करें इस रेफर कोड को यूज़ करके और लाइव क्लासेस अभी देखें। ये यूटिलाइज़ करिए प्लस कोर्सेज को। प्लस कोर्सेज का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। देखिए प्लस कोर्सेज होते हैं कंप्लीट एक्सेस के लिए कि आप अच्छा कंटेंट पढ़ सकें, सभी टीचर से पढ़ सकें। तो उसके लिए आपको बस एक अनअकैडमी कोर्स एक्सेस करना है। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप, जैसे मान लीजिए आप किसी भी एग्जाम में ssc में, बैंक में, रेल में जुड़ना चाहते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे ssc में जुड़ रहे हैं, तो आप सीधा लिंक को ओपन करें, उसमें एक रेफर कोड होगा इधर लाइव अमन, ये फीस की जगह आपको ये फीस देनी है, तो रेफर कोड लगते ही वो फीस हो जाती है, तो ऑटोमेटिकली उस लिंक में आपको मिलेगी। फिर आप 24 मंथ सिलेक्ट करें, आपको मंथ भी एक्स्ट्रा मिलेंगे, आपको सभी टीचर्स मिलने वाले हैं। तो आप इसे यूटिलाइज़ करिए। प्लस कोर्सेज अगर आपको मिलते हैं, आप थ्योरी पढ़ते हैं तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, इसलिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है। सबसे कम फीस देने के लिए रेफर कोड यूज़ करिए live Aman. Thanks a lot. Session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।